आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी माट्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायलोजी डाउट्स का सफाया बस अपने क्वेशन की फोटो कीचो उसे क्रॉप करो और तुरंत विडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ देखो यह क्या क्या रहा है इसके तीन पार्ट है फर्स, सेग्ड, थर्ड पहरे पार्ट में क्या बुचा है बुट्रीग ऐसीड कंटेंस अनली छीएचो एफ 4.24 मिलिग्राम सेंपल बुट्रीग ऐसीड इस कंप्लिटली बॉंट इस केस में पहले पार्ट में क्या करना है परसंटेज कार्बन परसंटेज हाइट्रोजन परसंटेज ओक्सीजन ये तीनों की वैल्यू फाइन करना है तो परसंटेज कार्बन के लिए क्या करना है अपने हमें कितना सेंपल दिया गया है 8.45 ग्राम CO2 है इंटू 12 अटोमिक वेट ओफ सीओ अपॉन 44 कार्बन का अटोमिक वेट 12 और CO2 का 44 इंटू 4.24 इसको आप सॉल्ट करोगे तो आप कारेगा इंटु 100 भी कर देना भाई क्योंकि परसंटेज में निकालना है तो हैं अटेज से मुटिपलाइ करकी आप सॉल्ट करोगे तो आप कारेगा 54.35 परसंटेज सिमिलरली आप हाइड्रोजन के लिए करोगे तो आप कारेगा 2 इंटू 3.46 अपन 18 इंटू 4.24 इंटू 100 4.24 है यह यह आप कारेगा 9.06 परसंटेज अब आप करोगे हाइड्रोजन अक्सीजन के लिए सॉरी तो ऑक्सीजन के लिए आप डारेट इसको हैंट से माइनस कर दो क्योंकि अल्टिमेटली तो सब प्लेस करके हैंट परसंटेज बनना है तो आप डारेट माइनस कर सकते हो प्लेस 9.06 अब इसको सॉल्ल करोगे तो आपका आएगा 36.59 36.59 परसंटेज यह आपका आगया पहले पार्ट का सल्यूशन अब इसको रफ देता हूँ मैं और अब अपने करेंगे 2nd part second part में क्या आएगा वो देखते हैं चलो अब 2nd part में देखते हैं 2nd part क्या आएगा % carbon hydrogen oxygen यह अपने निकाल चुके हैं % atomic weight % percentage atomic rate percentage atomic rate निकालेंगे तो कितना जाएगा 54.2 हमारा जितना percentage आये था पिछले के इसमें upon 12 का atomic rate ये कितना जाएगा आपका 4.52 के अप्रोक्स आपका आएगा similarly आप hydrogen के लिए करोगे hydrogen के लिए आपका आएगा 9.2 और oxygen के लिए आपका आएगा 36.6 upon 16 ये आपका आएगा 2.29 अब इसमें आपका lowest factor and factor की value निकालने पड़ेगी नाम है तो factor क्या आएगा आएगा factor request 2 सबका individual individual factor upon lowest ऐसे ही करते हैं हम लोग empirical formula निकालने के लिए तो यहाँ पे individual कितना है इसका 4.52 divided by lowest कितना है 2.29 ये आपको रोगे तो approximately 2 आएगा second case के लिए आपको रोगे 9.2 upon 2.29 ये भी आपको approximately 4 आएगा और third case के लिए आप करोगे तो यहाँ है 2.29 upon 2.29 ये तो से मिर आएगा ये आएगा आपका 1 तो अब आप यहाँ से क्या लिए सकते हो empirical formula लिए सकते हैं ना आपने पेंचेंज करके लिए देता हूँ empirical formula empirical formula आपका आजाएगा C2H4O ठीक है ना ये देखो ये C है C के साथ कितने है 2 H के साथ 4 और O के साथ 1 ठीक है तो ये आपका empirical formula आगया थर्ड case में आप से पूछ रहा है उसका molecular formula थर्ड case में आप से पूछ रहा है molecular formula तो देखो थर्ड case कैसे करेंगे molecular mass कितना है इसका molecular mass है इसका इसका molecular mass है 88 88 है इसका molecular mass दिया गया हमें determined to be 88 question के according मैं मन से नहीं लिख रहा हम कुछ देखो सब दिया गया question में द्यान से question पड़ो molecular mass sorry यह molar mass दिया है यह अपना molecular mass है upon empirical mass empirical mass molecular mass upon empirical mass आप लिखोगे तो यह आपका कितना आएगा 88 upon 44 यह आपका आएगा 2 यह 2 आगया तो अब हम लोग को पता है क्या पता है कि हमारा जो molecular mass होता है formula molecular formula होता है empirical formula into n जो हमने यहाँ पे n की value निकाली है यही है हमारा n यह देखो जो 2 निकाला हमने यही है हमारा n तो यह हमारा molecular formula कितना हो जाएगा C4 H8 O 2 यह अच्छा question था आपके exam में भी आ सकता है तो इस question की अच्छे से practice करना चलो यह question यहाँ पे हमारा finish हो गया Classics to 12 से लेके NEED IIT JEE means और advance के level तक 10 million से जादा students का भरोसा आज जी download करे doubt net app यह WhatsApp कीचे अपने doubts 8-400-400-400 पर